इसका question number 8 यहाँ पे हमें दिया गया है कि जो chalk है उसमें 10% calcium होता है 3% carbon होता है and 12% oxygen होता है तो हमें यहाँ पे find out करना है कि यह किस amount में है 1 kg chalk में ठीक है न यह हमें gram में find out करने है तो यहाँ पे देखे calcium amount जो है वो कितना हो जाएगा तो calcium amount यहाँ पे रहेगा हमारे पास कितना रहेगा 10% of 1 kg ठीक है 10% of 1 kg इसका क्या मतलब है यहाँ पे 10% का मतलब upon में 100 and multiply 1 kg यह हो जाएगा 1000 gram ठीक है यह 2 0 से 2 0 cancel out हो जाएगे तो यह हो जाएगा 10 into 10 100 gram तो 1 kg जो chalk है उसमें 100 gram calcium होता है ठीक है मैं आगे write कर लेता हूँ इसका हमें क्या write करना है carbon का amount ठीक है न तो carbon amount कितना होगा तो carbon का जो amount है वो हो जाएगा 3% of 1 kg मतलब 3 upon 100 multiply 1000 gram ठीक है 2 0 से 2 0 cancel out and 3 into 10 यह हो जाएगा 30 gram तो जो carbon है 1 kg चौक में वो है 30 gram अभी निकाल लेते हैं oxygen का amount तो oxygen का amount कितना हो जाएगा तो oxygen है इसमें 12% मतलब 12 upon 100 and multiply 1000 gram तो 2 0 से 2 0 cancel out and यहाँ पर 12 into 10 यह हो जाएगा 120 gram तो जो इस 1 kg चौक में oxygen है वो है 120 gram झाल चौक में झालता हो जाएगा तो जाता है